आम तोर पर लॉंग को हम मसाले की रूप में जानते हैं लेकिन ये कई स्वास्त लाभू के लिए भी जाना जाता है। मसाले का सेवन स्वास्त के लिए हानिकारक भी साबित हो सकता है। लॉंग में एंटी माइक्रोबियल गुड़ होते हैं ये बुरे बैक्टिरिया के विकास को रोपने में मदद करते हैं। इसी वज़ा से ये औरल हेल्थ में मददकार साबित होते हैं। इससे दान दर्द में भी आराम मिलता है। आप मुह में दर्द वाली जगह पर कुछ मिनिट के लिए एक लॉंग रख सकते हैं। ये दर्द से राहत दिलाने का काम करता है। अगर हरबल तूट फेस्ट में इस्तिमाल किया जाए तो ये प्लेग और दांतों की सडन को खतम करने में मदद कर सकता है। अधिक मात्रा में किसी भी चीज का सेवन नुकसान दायक हो सकता है। इसी तरह लॉंग का अधिक मात्रा में सेवन भी नुकसान पहुचा सकता है। लॉंग में यूजेन आल नामक तक तो होता है जो रक्त के ठक्के बनने की प्रिक्रिया को धीमा कर देता है। डाक्टर दौरा बताई गई मात्रा से अधिक लॉंग के तेल का सेवन करने से bleeding disorder या आतों में bleeding हो सकती है diabetes वाले लोगों के लिए लॉंग प्रभावी होता है क्योंकि ये high blood sugar level को control करता है हाला कि अगर अधिक मात्रा में सेवन किया जाए तो ये blood sugar level काफी कम कर सकते है सरजरी से पहले और बाद में कम से कम दो सब्ता तक लॉंग नहीं खाने की भी सलादी जाती है ऐसे ही लॉंग के बहुत सारे फाइदे हैं लेकिन ध्याम वहे कि सेवन एक निश्चित मात्रा में ही करें अगर आपको information पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और सिहत के यूटूब जैनल को सब्सक्राइब करें